हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल IR study में। दोस्तों मेरा नाम है इमरान। दोस्तों इस वीडियो में profit and loss के पार्ट 14 को सॉल्व करेंगे और इसमें हम विविध प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, मिसलेनियस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। यह है profit and loss का पार्ट लास्ट है, इसके बाद हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। तो चलिए मिसलेनियस क्वेश्चन को करना शुरू करते हैं। चैनल पर नया है तो चैनल को प्लीज़ सपोर्ट करें और सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए बिना किसी देरी के हम क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इसमें पहला क्वेश्चन दिया गया है कि ए बी सी डी ने एक ए बी सी डी ने साठ रुपये की कीमत में एक उपहार खरीदा और उसके लिए ए ने दूसरों की आधी कीमत अदा की और बी ने दूसरों की एक तिहाई कीमत अदा की, जबकि सी ने दूसरों की एक चौथाई कीमत अदा की। तदनुसार डी ने कुल कितने रुपए अदा किए हैं ये हमें इस क्वेश्चन में बताना है। तो देखिए इसमें क्या है, अलग अलग कीमत हमें निकालनी पड़ेगी क्योंकि ए ने आधी की है, बी ने एक तिहाई की है और सी ने एक चौथाई कीमत अदा की है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से देखिए तीनों ने जो कीमत अदा की है वो साठ रुपये अदा की है, मतलब A plus B plus C plus D, इन तीनों ने साठ रुपये दिए हैं, लेकिन हमें नहीं पता कि किसने कितने कितने रुपए दिए। तो देखिए यहाँ से हम निकाल लेंगे। पहले जो कहा गया कि ए ने दूसरों की आधी कीमत अदा की है, मतलब कि ए बराबर अदा करता है B plus C plus D, इन तीनों का आधा जो कीमत अदा करता है वो ए करता है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू निकाल। देखिए यहाँ पर A plus B plus C plus D इन तीनों ने साठ रुपये अदा किए। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, अगर हम ए को इस तरफ लेके चले जाए तो यहाँ से B plus D plus C इन तीनों ने कितनी कीमत अदा की, तो हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो देखिए हम इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं, B plus C plus D बराबर के साठ, और ये ए ए जो यहाँ पर लिखा हुआ है इसको हम बराबर के जब इस तरफ लेके जाएंगे तो ये माइनस में चला जाएगा। तो यहाँ पर लिख सकते हैं हम साठ माइनस के ए। तो देखिए जब यहाँ से हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा टू ए बराबर के बी, बी प्लस सी, ये बराबर ये बटे वाला नंबर जब हम उठा के इस तरफ लेके गए तो ये बटे में चला गया, और B plus C plus D, ये B plus C plus D इसकी जो वैल्यू हमें दी है वो साठ माइनस के ए के बराबर दी है। तो यहाँ हम B plus C plus D की जगह लिख सकते हैं साठ माइनस के ए। तो यहाँ से लिखा हमने साठ माइनस के ए। तो यहाँ से देखिए ए की वैल्यू हम निकाल सकते हैं, ये ए बराबर के जब इस तरफ जाएगा ये माइनस वाला तो ये प्लस का ए हो जाएगा। तो यहाँ से लिख सकते हैं हम थ्री ए बराबर साठ। तो ए की वैल्यू यहाँ से हमने निकाल ली, ए बराबर हो जाएगा तीन दूना छः बीस रुपये। तो ए ने कितनी कीमत अदा की है, बीस रुपये ए ने कीमत अदा की है। लेकिन हमसे पूछा है कि डी ने कितनी कीमत अदा की है, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, बी की निकाल लेंगे। अब तो देखिए बी क्या करता है, दूसरों की एक तिहाई कीमत अदा करता है। बी ने कितनी की, एक तिहाई कीमत अदा की। तो हम इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं कि बी बराबर दूसरों की यानी कि दूसरे कौन है, ए है प्लस के बी, बी तो बी ने दूसरों की के अदा की है, तो यहाँ से लिखेंगे हम A plus C plus D. ये क्या करता है, दूसरों की एक तिहाई कीमत अदा करता है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, बी की वैल्यू को फाइंड कर लेंगे। तो देखिए ठीक इसी प्रकार जैसे हमने यहाँ पर करा था ए के लिए, ऐसे ही हम यहाँ पर बी की वैल्यू को निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे, यहाँ पर देखिए अब की बार हम क्या करेंगे, यहाँ से बी को जब बराबर के इस तरफ लेके जाएंगे तो इसको हम इस प्रकार से लिख सकते हैं A plus C plus D बराबर साठ माइनस के बी। तो यहाँ से A plus C plus D की वैल्यू यहाँ से निकल के आ गई साठ माइनस के बी। तो देखिए ए बी सी वो ए सी डी इनकी जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, साठ माइनस के बी लिख सकते हैं। तो देखिए ये बराबर के इस तरफ जब जाएगा तो ये गुणा में चला जाएगा, तो यहाँ पर हम इसको लिख सकते हैं तीन बी बराबर के लिख सकते हैं हम A plus C plus D, इसकी जगह पर लिख सकते हैं हम साठ माइनस के बी। तो यहाँ लिखेंगे हम साठ माइनस के बी, ये बी माइनस का है, बराबर के जब हम इस तरफ लेके जाएंगे इसको तो ये हो जाएगा प्लस का बी। तो यहाँ से लिख सकते हैं हम फोर बी बराबर के आ जाएगा यहाँ पे साठ। तो देखिए एक बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ से पंद्रह चौका होता है साठ, तो बी की वैल्यू यहाँ से निकल के आ जाएगी पंद्रह रुपये। तो बी ने कितने रुपए दिए, पंद्रह रुपये दिए। ठीक इसी प्रकार से हम सी की वैल्यू यहाँ से फाइंड आउट कर लेंगे। तो देखिए इस प्रश्न को अलग अलग ही हमें फाइंड करना होगा। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, दूसरी वैल्यू को फाउंड फाइंड करेंगे। तो देखिए यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, अब आगे क्वेश्चन में कहा गया है कि सी ने दूसरों की एक चौथाई कीमत अदा की है। मुझे समझाने में समय लग रहा है, लेकिन जब आप इसको करेंगे खुद से तो बहुत ही जल्दी इसका आंसर आप निकाल लेंगे। तो देखिए सी ने दूसरों की एक चौथाई कीमत अदा की, दूसरे मतलब सी ने कितनी कीमत की, A plus B plus D, इन तीनों की एक चौथाई कीमत अदा की है डी ने, सी ने सॉरी। तो देखिए यहाँ से अब हम क्या करेंगे, सी की वैल्यू यहाँ से हम निकाल लेंगे। तो यहाँ से अब की बार हम क्या करेंगे, सी को जब हम इस तरफ लेके जाएंगे तो इसको हम लिख सकते हैं ए प्लस बी प्लस के डी बराबर के लिख सकते हैं हम इसको साठ माइनस के सी, क्योंकि देखिए जब ये सी प्लस का बराबर के इस तरफ जाएगा तो ये माइनस में जाएगा, और ए बी और डी इनकी वैल्यू कितनी किसके बराबर आ जाएगी, साठ माइनस के सी के बराबर आ जाएगी। तो देखिए बटे वाला नंबर हम बराबर के इस तरफ लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा फोर सी बराबर ए बी और डी, इसकी वैल्यू ए बी डी, इसकी वैल्यू हमें दी है साठ माइनस के सी। तो सी माइनस का है बराबर के इस तरफ जाएगा ये पाँच हो जाएगा, यानी कि चार और एक पाँच सी हो जाएगा ये, और बराबर का आ जाएगा ये साठ। तो पाँच से हम साठ को काटेंगे तो इसको हो जाएगा ये बारह पंजे साठ होते हैं, तो सी का मान निकल के आ जाएगा यहाँ से बारह। तो देखिए यहाँ से हमने ए का मान भी निकाल लिया, बी का भी निकाल लिया और सी का भी निकाल लिया। डी का अब हम आराम से निकाल सकते हैं। ए ने कितने रुपए दिए थे, बीस रुपये, बी ने कितने दिए थे, पंद्रह रुपये, और सी ने कितने दिए थे, बारह रुपये दिए थे। डी ने कितने दिए यही हमें निकालना है। तो डी ने तो इन चारों ने कुल मिला के कितने रुपए दिए हैं, साठ रुपये दिए। तो देखिए बीस और पंद्रह होते हैं पैंतीस, पैंतीस और दस होते हैं पैंतालीस और दो सैंतालीस, तो इसको लिख सकते हैं हम फोर्टी सेवन प्लस के डी बराबर के साठ। तो जब हम यहाँ से फाइन इसमें से साठ में से साठ माइनस के फोर्टी सेवन करेंगे, ये बराबर के इस तरफ जाके क्या हो जाएगा, माइनस के हो जाएगा ये फोर्टी सेवन। तो यहाँ से डी की वैल्यू हम निकाल लेंगे, तो डी बराबर आ जाएगा यहाँ से तीन और दस तेरह रुपये। तो डी ने कितने रुपए दिए हैं, कुल तेरह रुपये दिए। डी की डी ने जो पैसे अदा किए हैं वो तेरह रुपये किए हैं। यही हमें इस क्वेश्चन में पूछा गया था, ऑप्शन ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो देखिए अलग अलग वैल्यू को हम निकाल के आराम से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। एक व्यक्ति ने तीन गाय और आठ बकरियां सैंतालीस हज़ार दो सौ रुपये में खरीदी, जबकि उस यदि वह आठ गाय और तीन बकरियां यदि उसने आठ गाय और तीन बकरियां खरीदी होती तो उसे तिरपन हज़ार रुपये और देने होते, यानी कि सैंतालीस हज़ार दो सौ तो वो दे ही रहा है। जब वो आठ गायें और तीन बकरियां और खरीदेगा तो उसको तिरपन हज़ार रुपये और अदा करने होंगे, यानी और देने होंगे। तो हमसे पूछा है एक गाय का क्रय मूल्य कितना होगा, एक गाय का कॉस्ट प्राइस कितना होगा, वो हमसे पूछ रहा है। तो देखिए हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे। उसने खरीदी तीन गाय प्लस के आठ बकरियाँ, कितने रुपए में खरीदी उसने, सैंतालीस हज़ार दो सौ रुपये में खरीदी। यहाँ से हम इसको लिखेंगे सैंतालीस हज़ार दो सौ रुपये। लेकिन आगे कहा गया कि यदि वो आठ गायें खरीदता और तीन बकरियां खरीदता तो उसे तिरपन हज़ार रुपये और देने होते। मतलब अब की बार वो क्या करेगा, आठ गायें खरीदेगा और तीन बकरियां खरीदेगा, आठ गायें खरीदेगा वो प्लस के तीन बकरियां खरीदेगा, तो उसको कितने रुपये और देने पड़ेंगे, तिरपन हज़ार रुपये और देने पड़ेंगे। सैंतालीस हज़ार तो देने ही पड़ेंगे, लेकिन उसको तिरपन हज़ार और देने पड़ेंगे। तो जब हम सैंतालीस हज़ार में तिरपन हज़ार को जोड़ेंगे तो देखिए यहाँ पर कितना आ जाएगा, ये तिरपन हज़ार और फोर्टी सेवन यानी कि दो सौ रुपये। तो इनको जब हम ऐड करेंगे तो जीरो जीरो यहाँ पर आ जाएगा ये दो, सात और तीन दस, और ये हो जाएगा पाँच और चार नौ और एक दस। तो एक लाख दो सौ रुपये उसको कुल देने पड़ेंगे, एक लाख दो सौ रुपये उसको देने पड़ेंगे। तो देखिए यहाँ से हम क्या कर लेंगे, यहाँ से हम वैल्यू को निकाल लेंगे। अब हमसे पूछा है कि उसने एक गाय कितने रुपए में खरीदी, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से बकरी को बराबर कर लेंगे। जब हम यहाँ पे बकरी को बराबर करेंगे तो देखिए यहाँ से मैं क्या करूँगा, इसमें तीन की मल्टीप्लाई ऊपर कर दूंगा और आठ की मल्टीप्लाई में नीचे कर दूंगा। तो यहाँ से क्या होगी, बकरियों की वैल्यू बराबर हो जाएगी। तो तीन की मल्टीप्लाई जब हमने इधर करी है तो तीन की मल्टीप्लाई हमें इधर भी करनी होगी और आठ की मल्टीप्लाई हमें इधर भी करनी होगी। तो यहाँ आठ की मल्टीप्लाई करेंगे हम यहाँ तीन की। तो देखिए आगे हम इसको कैसे लिख सकते हैं, तीन गाय वो सॉरी तीन तिया नौ हो जाएगा, ये नौ गाय हो जाएगी ये, प्लस के आठ या चौबीस बकरियाँ बराबर। तो तीन की मल्टीप्लाई में आगे करेंगे तो ये दो जीरो ऐसे कैसे आ जाएगा, तीन दूना होता है छः और तीन सत्ते इक्कीस का एक हासिल दो, तीन चौक बारह और दो चौदह। तो यहाँ पर ये आ जाएगा एक लाख इकतालीस हज़ार छः सौ। आगे हम क्या करेंगे, आठ की मल्टीप्लाई कर देंगे। जब हम आगे आठ की मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा आठ अट्ठे चौंसठ।
गाय प्लस के आठ क्या चौबीस बकरियां बराबर आठ की मल्टीप्लाई हम यहाँ पर करेंगे तो ये हो जाएगा दो जीरो, तो ऐसे कैसे आ जाएगा ये आठ दूना सोलह, एक बचा यहाँ जीरो जीरो तो यहाँ पर हो जाएगा एक, और यहाँ आठ की मल्टीप्लाई हम जीरो में करेंगे तो यहाँ आ जाएगा जीरो और ये हो जाएगा आठ एकम आठ। हम क्या करेंगे यहाँ से देखिए इनको बकरियों को कैंसिल कर देंगे, माइनस कर देंगे यहाँ से इसको हम वैल्यू को, ये हो जाएगा माइनस, इधर माइनस और ये माइनस। देखिए चौबीस चौबीस प्लस माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगी। आगे जब हम नौ गाय में से ये चौंसठ में से नौ को माइनस करेंगे तो माइनस की वैल्यू प्राप्त होगी क्योंकि माइनस का नंबर बड़ा है। तो यहाँ से जब हम चौंसठ में से नौ गाय को माइनस करेंगे तो यहाँ आ जाएगा ये पचपन गाय। <coughs> आगे हम यहाँ क्या करेंगे, माइनस करेंगे। यहाँ से जब हम बड़े वाले नंबर में से छोटे को माइनस करेंगे तो वैल्यू हमें माइनस में मिलेंगी। तो देखिए यहाँ दो जीरो से दो जीरो तो ये ऐसे के ऐसे ही हो जाएंगे। नीचे में से जब हम माइनस करेंगे छः में से छः तो ये एक जीरो और आ जाएगा। यहाँ पर एक में से एक गया, एक जीरो और बढ़ा देंगे हम। जब एक में से एक गया तो यहाँ क्या करेंगे हम, यहाँ पर ले लेंगे दाई दस की, तो दस में से जब हम चार को माइनस करेंगे तो यहाँ छः बचा और यहाँ सात में से एक गया तो यहाँ पर छः बचा। अब क्या करेंगे, दोनों तरफ माइनस है तो माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा। देखिए यहाँ माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा ये। आगे हम क्या करेंगे, इसको ग्यारह से काट देंगे, ग्यारह पंजे होता है पचपन, तो यहाँ आ जाएगा पाँच गाय बराबर ग्यारह छः छियासठ, ये चार जीरो ऐसे के ऐसे यहाँ पर लग जाएंगे। आगे हम इसको पाँच से काट देंगे फिर से, तो यहाँ से हो जाएगा ये गाय की वैल्यू एक की यहाँ से निकल के आ जाएगी ये बारह, बारह पंजे होते हैं साठ, तो जब हमने काटा पाँच से बारह पंजे साठ, बारह पंजे साठ यहाँ से और दो जीरो हम ऐसे के ऐसे यहाँ बढ़ा देंगे तो एक गाय की कीमत यहाँ से निकल के आ जाएगी बारह हज़ार रुपये। थोड़ा गला ख़राब है दोस्तों। तो यहाँ से एक गाय की कीमत हमने निकालनी है, ऑप्शन सी बारह हज़ार रुपये एक गाय की कीमत हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो ऑप्शन सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, एक गाय की कीमत बारह हज़ार रुपये। देखिए यहाँ से क्या करना है, वैल्यू को आपको सेम सेम करके बिठा लेना है और प्रतिस्थापन विधि से इसको हम आराम से सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं हम, क्वेश्चन नंबर तीन है। एक वस्तु का अंकित मूल्य उसके लागत मूल्य से पचास परसेंट अधिक है, अनंतर अंकित मूल्य से बीस परसेंट वृद्धि करने और बिक्री मूल्य में भी बीस परसेंट की वृद्धि कर देने पर लाभ दुगना हो जाता है। तदनुसार यदि आरंभिक अंकित मूल्य तीन सौ रुपये है, देखिए अंकित मूल्य तीन सौ रुपये दे दिया हमें पहले ही, तो आरंभिक क्रय मूल्य कितना था ये हमें बताना है। तो देखिए यहाँ से हम हम क्या करेंगे, क्वेश्चन को पकड़ेंगे, कहीं ना कहीं एक क्लू दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो यहाँ से तीन सौ हमें क्लू मिल गया क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया है कि पचास परसेंट वो अधिक अंकित करता है अंकित मूल्य पर, और अंकित मूल्य हमें तीन सौ दे दिया, इसका मतलब पचास परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है।
ये होती है एक बटे दो। मतलब कि पहले जो उसका उसका जो अंकित मूल्य उसने कॉस्ट प्राइस पे कितना दे गया, पचास परसेंट, मतलब उसका कॉस्ट प्राइस का रेशो है तीन और अंकित मूल्य का रेशो यहाँ से आ गया तीन, यानी कि दो है उसका कॉस्ट प्राइस और तीन है उसका अंकित मूल्य यानी कि मार्क प्राइस। तो मार्क प्राइस हमें दिया हुआ है तीन सौ रुपये, तीन की वैल्यू हमें दी है तीन सौ, तो दो सौ की वैल्यू हम यहाँ से निकालेंगे। तो देखिए ये है सी पी और ये है मार्क प्राइस यानी कि अंकित मूल्य। तो तीन की वैल्यू हमें दी है तीन सौ, तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी सौ। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, तो उसका जो सीपी निकल के आ गया है वो दो सौ रुपये निकल के आ गया। ये उसका क्या निकल के आ गया, कॉस्ट प्राइस निकल के आ गया है। अब आगे क्वेश्चन में कहा गया है कि उसने बीस परसेंट का लाभ प्राप्त किया और बिक्री मूल्य में भी उसको बीस परसेंट की वृद्धि कर देने पर लाभ क्या हुआ, दो गुना हो जाता है। तो देखिए बीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू कितना होता है, एक बटे पाँच। पहले उसका मान लीजिए उसने जो प्रॉफिट कमाया है वो बीस परसेंट का कमाया है, तो देखिए यहाँ से ये हो जाएगा पाँच, पाँच से छः हो जाएगा उसका प्रॉफिट। मतलब कि ये उसका सेलिंग प्राइस है और ये भी उसका सेलिंग प्राइस है। ये उसका सेलिंग प्राइस पहले वाला है और ये उसका सेलिंग प्राइस दूसरे वाला है यानी कि बाद वाला है। तो देखिए यहाँ से जब वैल्यू हमें रेशो में दी है, ये रेशो में हमने निकाली तो यहाँ पर एक कांस्टेंट हमें एक्स मानना पड़ेगा। तो यहाँ मान लेंगे, मान लीजिए पहले उसका सेलिंग प्राइस था फाइव एक्स और बाद में उसका सेलिंग प्राइस था सिक्स एक्स। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, देखिए जब हम लाभ निकालते हैं तो कैसे निकालते हैं, लाभ निकालने के लिए हम देखते हैं कि जब जब हम प्रॉफिट निकालते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सेलिंग प्राइस लिखते हैं और उसमें से माइनस करते हैं हम कॉस्ट प्राइस। तो हमें क्या मिलता है, लाभ मिल जाता है, कितना रुपए में उसने बेची और कितने में खरीदी, उसका अंतर जब हम निकालेंगे तो हमें लाभ प्राप्त होगा। तो देखिए सेलिंग प्राइस तो हमें पता नहीं है, सेलिंग प्राइस का हमें रेशो दिया हुआ है फाइव एक्स और सिक्स एक्स, लेकिन कॉस्ट प्राइस कितना है उसका दो सौ रुपये। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, वैल्यू को निकाल लेंगे। तो देखिए हम इसको किस प्रकार से लिख सकते हैं, ये हो जाएगा फाइव एक्स, ये उसका सेलिंग प्राइस है पहले वाला फाइव एक्स, और माइनस करेंगे हम इसमें से कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस कितना है दो सौ रुपये बराबर, बाद वाला सेलिंग प्राइस कितना है सिक्स एक्स, और इसमें से माइनस करेंगे हम दो सौ रुपये कॉस्ट प्राइस। तो देखिए ऐसा करने से क्वेश्चन में कहा गया है कि लाभ क्या होता है, दो गुना हो जाता है। लाभ हमें कितना बताया है, दो गुना हो गया। ये तो है पहले वाला और यह है बाद वाला। तो जब बाद वाले को हमने देखा तो इसका लाभ कितना हो गया, दो गुना हो गया। तो हम यहाँ क्या करेंगे, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इस इस प्रकार क्या होगा, ये दोनों आपस में वैल्यू बराबर हो जाएगी, क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया है कि ऐसा करने से लाभ दो गुना हो जाता है। तो देखिए अब हम यहाँ से जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा टेन एक्स माइनस के चार सौ बराबर ये हो जाएगा सिक्स एक्स माइनस के दो सौ। तो देखिए चार सौ ये प्लस का है, बराबर के इस तरफ जाएगा तो ये माइनस हो जाएगा। दस में से जब छः एक्स माइनस करेंगे हम तो यहाँ बचेंगे फोर एक्स बराबर, ये चार सौ माइनस का है, इधर जाके ये प्लस का हो जाएगा। तो जब ये प्लस का इधर हो जाएगा तो माइनस का दो सौ इसमें से माइनस करेंगे हम तो यहाँ आ जाएगा ये दो सौ। तो एक्स की वैल्यू हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो देखिए एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी निकल के यहाँ, चार पंजे बीस, पचास रुपये एक्स की वैल्यू निकल के आ जाएगी। हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि आरंभिक क्रय मूल्य कितना था। तो देखिए आरंभिक क्रय मूल्य हम यहाँ से निकाल लेंगे, उसका कितना था, पाँच गुणा में पचास। एक्स की वैल्यू हमने कितनी फाइंड आउट करी, पचास, तो पाँच पंजे हो जाएगा पच्चीस, ढाई सौ रुपये हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ऑप्शन सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आरंभिक क्रय मूल्य जो उसका था वो दो सौ पचास रुपये था। अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं हम। क्वेश्चन नंबर चार है कि विक्रय मूल्य पर बीस परसेंट की हानि उसके लागत मूल्य की कितने परसेंट हानि है। बीस परसेंट हानि उसको हो रही है। तो देखिए बीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू यहाँ से कितनी होती है, एक बटे पाँच होती है। तो देखिए उसकी जो कॉस्ट प्राइस है, मान उसका जो सेलिंग प्राइस दिया है वो पाँच दिया है, जबकि उसका कॉस्ट प्राइस कितना है, छः है। ये तो उसका सेलिंग प्राइस है, ये उसका कॉस्ट प्राइस है। तो देखिए सीपी तो उसका छः है, जबकि उसकी जो सेलिंग प्राइस है वो पाँच है। तो उसको कितने की हानि हो रही है, एक की हानि हो रही है। किस पर हो रही है, छः के ऊपर। छः के ऊपर उसको हानि हो रही है एक की। प्रतिशत में कितनी हानि होगी उसके लिए लगा देंगे गुणा में सौ। तो एक बटे छः की जो वैल्यू होती है वो होती है सोलह सही दो बटे तीन, सॉरी यहाँ पर दो बटे तीन परसेंट आएगा ये, दो बटे तीन प्रतिशत। तो यही हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत। तो ऑप्शन सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। काफ़ी ईजी प्रश्न है ये। अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं हम। देखिए अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है। क्वेश्चन इजी है ये भी, देखिए लैंग्वेज से आपको घबराना नहीं है। क्वेश्चन में कहा गया है कि कॉफ़ी पाउडर के एक पैकेट और एक लीटर दूध की कीमत का जो हमें कीमत जो दी है वो दी है बीस रुपये और तीस रुपये। मतलब कॉफ़ी पाउडर जो है एक पैकेट बीस रुपये का है और दूध जो है एक लीटर वो तीस रुपये का है। कॉफ़ी पाउडर के एक पैकेट से दस कप कॉफ़ी बनाई जा सकती है और प्रत्येक कप में दो सौ एम एल दूध डलता है। दो सौ एम एल दूध का इस्तेमाल होता है। तदनुसार यदि उस कॉफ़ी को पच्चीस परसेंट के लाभ पर बेचना हो तो कॉफ़ी के एक कप का बिक्री मूल्य कितना होगा, ये हमें इस क्वेश्चन में बताना है। तो देखिए बहुत ही ईजी प्रश्न है ये। क्वेश्चन को यहाँ पर देख आपको ध्यान से यहाँ पर समझना है। तो देखिए ये तो है एक, मान लीजिए ये कॉफ़ी पाउडर है, ये कॉफ़ी पाउडर है, इसकी कीमत कितनी है बीस रुपये एक की। और एक कॉफ़ी पाउडर से कितने कप बनाए जा सकते हैं, दस कप बनाए जा सकते हैं। लेकिन आगे क्वेश्चन में कहा गया है कि एक कप में 200 ml दूध डलता है। अगर एक कप में 200 ml दूध डलता है और एक लीटर दूध की कीमत है तीस रुपये, तो देखिए पाँच कप में कितने दूध डलेगा, एक लीटर दूध डल जाएगा, क्योंकि एक हज़ार एम एल कितना होता है, एक लीटर होता है। अगर एक कप में 200 ml डलेगा तो पाँच कप में एक लीटर डलेगा। जब पाँच कप में एक लीटर दूध डलेगा तो दस कप में कितना डलेगा, दो लीटर दूध डलेगा। जब दस कप में हम दो लीटर दूध डालेंगे तो देखिए दो लीटर दूध की कीमत कितनी हो जाएगी, साठ रुपये हो जाएगी। एक लीटर दूध की कीमत है तीस रुपये, एक लीटर की कीमत है तीस रुपये, तो दो लीटर दूध की कीमत कितनी हो जाएगी, साठ रुपये हो जाएगी।
इसका मतलब देखिए कॉफ़ी पाउडर पे तो हमारे खर्चा हो रहे हैं बीस रुपये और दूध के ऊपर हमारे खर्चा हो रहे हैं तीस वो सॉरी साठ रुपये, क्योंकि दो लीटर दूध दस कप में इस्तेमाल होता है। तो कुल मिला के हमें हमारा खर्च कितना हो रहा है बीस रुपये, क्योंकि एक कप में एक एक कॉफ़ी पाउडर का एक जो कॉफ़ी पाउडर है उससे दस कप बनाया जा सकता है। अगर एक एक कप एक पाउडर एक पैकेट बीस रुपये का है और उससे दस कप बनते हैं तो बीस रुपये की कीमत यहाँ पर आ जाएगी। और दो लीटर दूध दस कप में इस्तेमाल होता है तो साठ रुपये यहाँ से निकल के आ जाएंगे। तो उसकी जो कुल कॉस्ट आ जाएगी दस कप की वो अस्सी रुपये आ जाएगी। लेकिन आगे क्वेश्चन में कहा गया कि हमें अगर इस पर पच्चीस परसेंट का लाभ प्राप्त करना है तो हमें उसको एक कप को कितने रुपए में बेचना होगा। तो देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे एक सौ पच्चीस इसका निकाल लेंगे। थोड़ा गला ख़राब हो रहा है। तो देखिए यहाँ से क्या करेंगे हम इसका 125 निकाल लेंगे। तो जीरो से हम यहाँ से क्या करेंगे पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और ये हो जाएगा पच्चीस चौका सौ। हमें क्या करना है एक कप का मूल्य निकालना है। ये कितने का है दस कप का है। तो यहाँ से यहाँ क्या करेंगे हम दस से भाग लगा देंगे। इसको करना बहुत ही आसान है, बस इसमें क्या है लैंग्वेज को आपको समझना है। देखिए बीस रुपये तो वो खर्चा कर रहा है पाउडर पर, साठ रुपये खर्चा कर रहा है वो दूध पर, कुल मिलाकर उसका खर्चा कितना का है अस्सी रुपये का है। तो यहाँ से क्या करेंगे हम जीरो से जीरो माइन कैंसिल कर देंगे, ये हो जाएगा चार से फिर से हम इसको काट देंगे, चार दूना आठ और पाँच दूना दस, तो एक कप की कीमत निकल के आ जाएगी दस रुपये। यहाँ पर इसको समझ लीजिए, मान लीजिए उसने अस्सी रुपये खर्चा किए और उसको उस पर लाभ चाहिए पच्चीस परसेंट का, तो एक सौ पच्चीस और एक कप की कीमत हमें निकालनी है, ये कितने की है दस दस की है। तो यहाँ से क्या करेंगे हम दस से इसमें भाग लगा देंगे। तो भाई इसको ही सॉल्व करना था आपको, जीरो से जीरो, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, चार दूना आठ और ये हो जाएगा पाँच दूना दस, तो दस रुपये आ जाएगा एक कप का मूल्य। तो ऑप्शन सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं हम। क्वेश्चन नंबर छः है कि एक व्यक्ति एक वस्तु के विक्रय मूल्य से अपने व्यापारिक खर्च को 40% घटाकर भी 20% का लाभ प्राप्त कर लेता है, तदनुसार उस वस्तु का विक्रय मूल्य उसके लागत मूल्य से कितने प्रतिशत अधिक है, ये हमें इस क्वेश्चन में बताना है। तो देखिए क्वेश्चन में कहा गया है कि 40% वो व्यापारिक खर्च भी घटाकर भी 20% का लाभ प्राप्त कर लेता है। तो 40% का फ्रैक्शन वैल्यू कितना होता है, ये होता है दो बटे पाँच, और बीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू कितना होता है, ये होता है एक बटे पाँच। तो देखिए वो क्या करता है, व्यापारी चालीस परसेंट घटा देता है, मतलब उसका पहले जो खर्च था पाँच था, अभी उसका खर्च है तीन। आगे क्वेश्चन में कहा गया है कि लेकिन फिर भी वो पाँच परसेंट का लाभ प्राप्त कर लेता है जब उसको बीस परसेंट वो बीस परसेंट का लाभ प्राप्त कर लेता है। तो देखिए बीस परसेंट का लाभ वो प्राप्त करेगा तो वो पाँच से उसको कितने में बेचेगा, छः में बेचेगा। लेकिन पहले वो कितना बेच रहा था, पाँच से।
तीन में बेच रहा था। तो देखिए सेलिंग प्राइस दोनों जगह अलग अलग है। ये क्या है, इसका सेलिंग प्राइस है। तो देखिए यहाँ से सेलिंग प्राइस, ये है इसका सीपी, ये हो जाएगा इसका सेलिंग प्राइस। तो देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे, दोनों तरफ बराबर वैल्यू को कर लेंगे। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, दो से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो दोनों जगह छः छः वैल्यू सेम सेम हो जाएगी। तो देखिए यहाँ से यहाँ हो जाएगा इसका ये पाँच दूना दस और ये हो जाएगा पाँच एकम पाँच, तो यहाँ तो एक सही रहेगा। तो देखिए यहाँ पर पहले कितना था दस, यहाँ तो यहाँ पर यहाँ पर छः हो गया, यहाँ पर भी सेलिंग प्राइस छः हो गया है। तो जब हम आगे इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए यहाँ से पाँच से वो कितना था, पहले कितना था दस, अभी कितना है पाँच है। तो पाँच पे वैल्यू पाँच बढ़ गई है, प्रतिशत में कितनी बढ़ी है, यहाँ से लगा दें हम गुणा में सौ। तो देखिए पाँच से पाँच कैंसिल, सौ प्रतिशत में उसकी क्या है वृद्धि हुई थी। ऑप्शन डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। विक्रय मूल्य उसके लागत मूल्य से सौ परसेंट अधिक है, ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन सॉल्व करता है, उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया। देखिए लैंग्वेज का ही इसमें खेल है, बाकी सब कुछ इसमें और कुछ करना नहीं है। इसमें सेलिंग प्राइस को आपको दोनों जगह सेम सेम बना लेना है बस। क्वेश्चन नंबर सात है, दस साइकिलों दस साइकिलें प्रत्येक को पाँच सौ रुपये की कीमत पर खरीदा गया। उसने सभी साइकिलों की रमेश ने दस साइकिलों को प्रत्येक को पाँच सौ रुपये की कीमत पर खरीदा और उसने सभी साइकिलों की मरम्मत पर दो हज़ार रुपये और अलग से खर्च कर दिए। उसने उसमें पाँच साइकिलों को प्रत्येक को सात सौ पचास रुपये में बेचा और बची जो शेष पाँच साइकिल है उसको पाँच हज़ार वो सॉरी पाँच सौ पचास रुपये में बेचा। तदनुसार उसके लाभ या हानि का प्रतिशत कितना रहा है ये हमें इस क्वेश्चन में बताना है। तो देखिए यहाँ पर क्या करता है वो दस साइकिलों को प्रत्येक को पाँच सौ रुपये में खरीदता है तो उसकी कीमत कितनी हो जाएगी कुल पाँच सौ रुपये में एक साइकिल है तो दस साइकिलों की कीमत कितनी आ जाएगी पाँच हज़ार। आगे क्या करता है दो हज़ार रुपये और उसके मरम्मत पर खर्च कर देता है। तो इस प्रकार उसकी साइकिलों की जो फाइनल कीमत हो जाएगी वो हो जाएगी सात हज़ार रुपये। अब आगे क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि साइकिल क्या करता है वो पाँच साइकिलों को तो बेचता है वो सात सौ पचास रुपये में एक की दर से। तो देखिए सात सौ पचास की वो एक बेचता है तो पाँच कितने की बेचेगा वो, पाँच से हम इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा जीरो से जीरो आ जाएगा, ये पाँच पंजे होता है पच्चीस और पाँच सत्ते पैंतीस, पैंतीस और दो हो जाएगा सैंतीस। तो देखिए ये हो जाएगा तीन हज़ार सात सौ पचास रुपये में उसने पाँच साइकिलों को बेच दिया। फिर आगे क्या कहा कि बची हुई जो साइकिल है उनको साढ़े पाँच सौ रुपये में एक बेचा। अगर एक उसने साढ़े पाँच सौ में बेची है तो पाँच उसने कितने रुपए में बेची होगी वो हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो देखिए जीरो से जीरो ये ऐसी के ऐसे आ जाएगा, पाँच पंजे होता है पच्चीस और पाँच पंजे पच्चीस और दो सत्ताईस, तो ये हो जाएगा सत्ताईस सौ पचास। अब क्या करें हम आगे इनको जोड़ लेंगे क्योंकि दस की दस साइकिलें उसने बेच दी हैं। तो जीरो से ये जीरो जीरो आ जाएगा, पाँच पाँच और पाँच दस आ जाएगा, ये सात और सात चौदह और एक पंद्रह का पाँच हासिल एक, तीन और दो पाँच और एक छः का छः। इसका मतलब उसने जो दस की दस साइकिलें बेच दी है वो छः हज़ार पाँच सौ रुपये में बेच दी, जबकि उसने खरीदी कितने में थी सात हज़ार में खरीदी थी, यानी कि पाँच हज़ार में खरीदी और दो हज़ार मरम्मत पर लगा दी, तो उसको कुल वो दस की दस साइकिलें सात हज़ार रुपये में पड़ गई। लेकिन उसको हानि कितने की हो रही है, पाँच सौ की, सात हज़ार रुपये के ऊपर। प्रतिशत में कितनी होगी, यहाँ से हम इसमें सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए पाँच सौ की हानि है सात हज़ार पर, प्रतिशत के लिए लगा दें हम गुणा में सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ये एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, सात सत्ते होता है उनचास, बच्चा एक, एक बट्टे सात, तो सात सही एक बट्टे सात परसेंट की उसको क्या होगी, हानि होगी। ऑप्शन डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, यदि 150 से 350 या 150 से 300 रुपये तक की कीमत के बीच खरीदी गई पुस्तकें 250 से 300 350 के बीच कीमत पर बेची जाए तो अधिकतम लाभ क्या होगा, जबकि 15 पुस्तकें बेचने से जो मिलेगा हमें वो हमें बताना है। तो यार थोड़ी तबीयत आज ऐसी हो रही है, बस वीडियो शूट करनी पड़ रही है ये। तो यहाँ से क्या करेगा हम, देखिए उसने क्या करा, पंद्रह पुस्तकें खरीदी। देखिए पंद्रह पुस्तकें वो खरीदेगा, अधिकतम लाभ हमें प्राप्त करना है तो हम क्या करेंगे, उसको एक पुस्तक को एक सौ पचास रुपये में खरीदेंगे, यानी कि एक सौ पचास रुपये में जब हम खरीदेंगे तो पंद्रह पुस्तकें का कीमत यहाँ से हम निकालेंगे, तो ये आ जाएगा हमारा कॉस्ट प्राइस, क्योंकि हम कम से कम में खरीदेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा में बेचेंगे तो हमें अधिकतम लाभ होगा। मतलब उसने पंद्रह पुस्तकें एक पुस्तक को एक सौ पचास में ख़रीदा और जब हम बेचेंगे तो पंद्रह पुस्तकों को हम बेचेंगे कितने में, अधिक से अधिक में बेचेंगे, तो तो हम कितने में बेचेंगे, तीन सौ पचास रुपये में एक बेचेंगे, तो ये आ जाएगा हमारा सेलिंग प्राइस। अब हमें लाभ निकालना है, तो लाभ हम कैसे निकालते हैं, सेलिंग प्राइस माइनस के कॉस्ट प्राइस। तो कॉस्ट प्राइस कितना है, इतना है, और सेलिंग प्राइस कितना है, इतना है। तो देखिए यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं उसको, सेलिंग प्राइस पंद्रह गुणा में तीन सौ पचास, तो ये है इसका सेलिंग प्राइस, माइनस कर देंगे इसमें से हम कॉस्ट प्राइस पंद्रह गुणा में एक सौ पचास। तो देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे, दोनों जगह पंद्रह पंद्रह कॉमन ले लेंगे हम, यहाँ से पंद्रह पंद्रह यहाँ से जब हम कॉमन ले लेंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह, अंदर बचेगा तीन सौ पचास और ये माइनस हो जाएगा एक सौ पचास। तो यहाँ से यहाँ आगे कैसे लिख सकते हैं, पंद्रह गुणा में माइनस करेंगे हम यहाँ से जीरो आएगा, पाँच में से पाँच गया जीरो और तीन में से एक गया यहाँ दो बचा, तो देखिए हो जाएगा पंद्रह दूना तीस, तीन हज़ार रुपये का क्या होगा हमें प्रॉफिट होगा जब हम पंद्रह पुस्तकों को एक सौ पचास में खरीदेंगे और उसको एक को बेचेंगे साढ़े तीन सौ रुपये में। तो ऑप्शन ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं हम इसमें क्या दिया गया है। एक दूध वाला अपने दूध में पानी मिलाकर दूध को नौ रुपये प्रति लीटर की दर से बेचता है और बीस परसेंट का लाभ कमाता है। यदि उसके शुद्ध दूध की लागत कीमत दस रुपये लीटर हो तो मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात कितना है, ये हमें बताना है। तो देखिए इजी है ये भी क्वेश्चन।
इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसको हम एलिगेशन से सॉल्व करेंगे। हमें क्वेश्चन में कहा गया है कि वो नौ रुपये लीटर दूध बेचता है और नौ रुपये में कितने का लाभ कमाता है, वो बीस परसेंट का लाभ कमाता है। इसका मतलब ये जो हमें वैल्यू दी है नौ रुपये, वो एक सौ बीस की वैल्यू दी है, क्योंकि वो बीस परसेंट का लाभ कमाता है नौ रुपये में बेचने पर। सौ की वैल्यू हम यहाँ से निकाल लेंगे। तो जब हम सौ की वैल्यू यहाँ से निकालेंगे तो देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, ये बीस छंग एक सौ बीस, बीस पंजे होता है सौ, ये हो जाएगा तीन से काटेंगे हम इसको, तीन दूना छः, तीन तिया नौ, तो ये हो जाएगा पाँच तिया पंद्रह बटे में दो, तो ये हो जाएगा इसका सी पी। यहाँ से क्या करेंगे हम, यहाँ से उसका रेशो निकाल लेंगे। देखिए दूध ये है तो ये तो है दूध और ये है पानी। दूध को कितने रुपए में ख़रीदता है वो, एक लीटर दस रुपये में ख़रीदता है। पानी को कितने में ख़रीदेगा, जीरो में ख़रीदेगा। पानी तो फ्री में ही मिल जाएगा उसको, कहीं से भी नल पे से लेके वो दूध में डाल लेगा। तो देखिए यहाँ से हमारे हिसाब से कितनी कीमत आ गई उसकी, पंद्रह बटे दो। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इसमें माइनस कर देंगे इसको और इसमें से इसको। तो बटे वाली वैल्यू को हम हटाने के लिए हम क्या करेंगे, दोनों में दो दो से मल्टीप्लाई कर देंगे। सभी में यहाँ से भी दो से, यहाँ पर भी दो से मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ पर भी हम दो से मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए ये तो हो जाएगा बीस, दो में जब हम जीरो की मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जीरो का जीरो ही रहेगा और यहाँ से ये दो से दो कैंसिल, यहाँ आ जाएगा ये पंद्रह। तो देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे, इसमें से इसको माइनस कर देंगे और इधर से इधर माइनस कर देंगे। तो देखिए जीरो में से जब हम पंद्रह में से जीरो माइनस करेंगे यहाँ पंद्रह ही बचेगा और बीस में से पंद्रह को माइनस करेंगे यहाँ पाँच बचेगा। तो इसको हम आगे काट देंगे। देखिए ये हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। पाँच से इसको काटेंगे पाँच तिया पंद्रह और पाँच से इसको काटेंगे पाँच एकम पाँच, तो तीन अनुपात एक हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इसका मतलब अगर तीन लीटर दूध है तो उसमें एक लीटर पानी होगा। ऑप्शन ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। ये इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है। क्वेश्चन में कहा गया है कि एक सेब की कीमत एक केले की दुगनी है और एक केले की कीमत अमरूद की तुलना में पच्चीस परसेंट कम है। तदनुसार यदि एक फल, हर फल की कीमत में दस परसेंट की वृद्धि हो जाए तो चार केलों, दो सेबों और तीन अमरूदों की कीमत में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी, ये हमें इस क्वेश्चन में बताना है। तो देखिए हम क्या करेंगे, ये तो सेब है, ये केले हैं और ये अमरूद है, इनका हम क्या करेंगे, अनुपात निकाल लेंगे। क्वेश्चन में कहा गया है कि सेब की कीमत एक केले से दुगनी है, अगर केले की कीमत एक है तो सेब की कीमत कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। आगे क्वेश्चन में कहा गया है कि पच्चीस परसेंट क्या है, अमरूद की तुलना में कम है, एक केले की कीमत पच्चीस परसेंट कम है, पच्चीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू होता है एक बटे चार। मान लीजिए अमरूद की कीमत कितनी है, चार है, तो उसकी पच्चीस परसेंट कम होगी केले की कीमत तो तीन हो जाएगी। यहाँ से हम क्या करेंगे, इनका रेशो निकाल लेंगे। रेशो कैसे निकालते हैं, तो हम क्या करते हैं, यहाँ से हम एक बढ़ा देंगे, इधर हम तीन बढ़ा देंगे, तो ये हो जाएगा तीन दूना छः, ये हो जाएगा तीन एकम तीन और इधर हो जाएगा ये चार एकम चार। तो यहाँ से क्या हो गया, इन तीनों का हमने रेशियो निकाल लिया।
लेकिन हमसे क्वेश्चन में कहा गया है कि इनमें क्या करना पड़ेगा, हमें दस दस परसेंट की वृद्धि करनी पड़ेगी। अगर हमें दस दस परसेंट की वृद्धि करनी पड़ेगी तो हम क्या करेंगे, अपने पास से इसमें जीरो बढ़ा लेंगे ताकि हमारा उत्तर पॉइंटों में ना आए। तो यहाँ से हम जीरो से जीरो काटेंगे फिर भी हमें यही अनुपात प्राप्त होगा। तो देखिए यहाँ से जब हम इसमें दस दस परसेंट की वृद्धि करेंगे तो इस जब हम साठ का दस परसेंट निकालेंगे कितना आएगा, छः आएगा। तीस का दस परसेंट कितना आएगा, तीन आएगा। और चार का दस, चालीस का दस परसेंट कितना आएगा, चार आएगा। इतना तो आपको समझ आ गया होगा। तो देखिए इनका हमने क्या करा, दस दस परसेंट निकाल लिया। अब आगे क्वेश्चन में कहा गया है कि चार किलो, दो सेबों और तीन अमरूदों की कीमत में कितने परसेंट की वृद्धि होगी, ये हमें बताना है। तो देखिए क्वेश्चन में कितने की कहा गया है कि चार केले, केले का केले का अनुपात कितना है, बीच में है, तो चार केले। और आगे कहा गया है तीन अमरूद, तीन अमरूद, और आगे कहा गया है कि चार, वो सॉरी दो सेब है, ये दो सेब है, इनकी कीमत में क्या हो गया, इतने इतने की कीमत हमने निकालनी है। तो देखिए ये हो जाएगा छः दूना बारह, चार तिया बारह, और ये भी हो जाएगा चार तिया बारह, बारह बारह चौबीस और बारह छत्तीस। तो यहाँ से तो इनकी वैल्यू निकल के आ जाएगी छत्तीस। इतने की छत्तीस की क्या होगी, उसमें वृद्धि होगी। और इनकी जो कॉस्ट प्राइस है, कीमत कितनी है, वो हम यहाँ से निकाल लेंगे। सेब कितने हैं, दो, केले कितने हैं, तीन है, और अमरूद कितने हैं, सॉरी यहाँ पर ये कितने हैं अमरूद, ये सॉरी ये क्या है बीच में केले हैं, तो केले की संख्या में कितने दिए, चार दिए, तो चार के हम यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे। और अमरूद हमें तीन दिए तो तीन की मल्टीप्लाई हम यहाँ करेंगे। छः दूना बारह, चार तिया बारह, ये देखिए छः दूना बारह, चार तिया बारह और चार तिया बारह, इसका मतलब एक सौ बीस, एक सौ बीस, एक सौ बीस, बारह तिया छत्तीस। उनका जो कॉस्ट प्राइस है वो तीन सौ साठ रुपये है, और उसको तीन सौ साठ पे कितने की प्रॉफिट मिल रहा है, छत्तीस रुपये का उसको प्रॉफिट मिल रहा है। तो प्रतिशत में कितना मिलेगा वो हम यहाँ से सौ की मल्टीप्लाई कर देंगे इसमें, तो जीरो से हम जीरो काट देंगे, छत्तीस से छत्तीस कैंसिल, टेन परसेंट का क्या होगा उसको प्रॉफिट होगा। ऑप्शन ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और नया चैनल है इसे चैनल को भी प्लीज़ सपोर्ट करें और सब्सक्राइब कीजिए। और आज थोड़ी गले में प्रॉब्लम है इसलिए बोलने में थोड़ी दिक्कत हुई है, तो प्लीज़ कोऑपरेट कीजिएगा। और अब हम मंडे से नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, टाइम एंड डिस्टेंस को हम मंडे से पढ़ेंगे, और सैटरडे संडे हम रीजनिंग के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।